टाटा I P L दो हज़ार बाईस का आखिरी लीग मैच पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच हुआ। तो इस मैच में पंजाब किंग्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को पाँच विकेट से हरा दिया था। तो मैच में जब पंजाब किंग्स की बल्लेबाजी शुरू हुई तो एस आर एच के तेज गेंदबाज Umran malik की एक गेंद पंजाब किंग्स के कप्तान मयंक अग्रवाल को जाकर लगी और वे जमीन पर गिर पड़े। तो दोस्तों, यह बात चौथे ओवर की चौथी गेंद की थी जब Umran malik ने करीब करीब एक सौ पचास की गति से गेंद डाली और वह गेंद सीधी मयंक अग्रवाल की पसलियों पर जाकर लगी। हालांकि वे एक रन के लिए दौड़ गए, लेकिन उसके बाद मयंक मैदान पर ही लेट गए और वो जबरदस्त दर्द में दिख रहे थे। फिर इसके बाद फिजियो मैदान पर आए और उनका इलाज किया गया, जिसके बाद उन्हें पेन किलर्स दी गई और बाद में मयंक अग्रवाल खड़े हुए और फिर से बल्लेबाजी करने की कोशिश की। हालांकि मयंक अग्रवाल इस हादसे से उबर नहीं पाए और एक रन बनाकर ही आउट हो गए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना।